हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है meri apni rosi चैनल पर। आज मैं आपके लिए फिर से कुछ नया लेके आई हूँ मैं अपने किचन में। आपने बहुत बार कटहल की सब्ज़ी बनाई होगी, खाई होगी, लेकिन आप पहली बार मेरे तरीके से बनाइए और फिर खाइए और फिर बताइए कि कितनी टेस्टी बनती है। ये कटहल है एक किलो, जो हम मार्केट से कटा कटाया ऐसा ही लेकर आए थे। गरा काटने का झंझट ख़त्म, मार्केट से इसको हम कटा हुआ लेके आए थे। ये इस तरह हमने बारीक मतलब पीसों में काट लिया है और इनके जो अंदर बीज होते हैं ना, उनके छिलके निकाल लिए। इन छिलकों को हमने नहीं डालना है, ये तो हटा दिए। और फिर हमने ये प्याज लिया है, इसको भी हमने लंबे साइज में काट लिया है। ये देखिए लंबा साइज है इनको, और इसको हटा देंगे। फिर हम ये लंबे साइज के प्याज काट लिए हैं हमने, ये देखिए इस तरिया। और फिर ये लहसुन भी हमने छील लिया है, कम से कम दस कलियां होंगी इसकी। और इसको इस तरह लंबे साइज में काटना है, पूरे लहसुन को इस तरह लंबा। एक लहसुन में से दो तीन पीस भी आप लंबे निकाल सकते हो। और ये फिर दो टमाटर है, हरी मिर्च है, इसके नीचे ये छोटे वाला लहसुन भी, वो प्याज भी काट रखा बारीक वाला, जो तड़के के लिए तैयार किया जाता है इसके। फिर इधर हमारा तेल गर्म हो चुका है। फिर इसमें हम जो लंबे वाले प्याज काट रखे थे वो इसमें डाल लेंगे और इसको हम भून लेंगे। और इसके बाद क्या करना है, जो हमने लहसुन को लंबे साइज में काट रखा था ना, वो भी इसी में डालना है। ये देखिए इस तरह हमने इसी के साथ भूनना है। ये ये प्याज हमारी भून के तैयार हो चुकी है। ये देखिए थोड़ा इनका कलर चेंज हो गया है। और फिर हम कटहल को इसके अंदर डाल लेंगे। इसको भी हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे, अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये पूरी सब्ज़ी तेल में ही बनती है, हम इनको पानी में नहीं बनाते और पानी वाला टेस्ट मेरे हिसाब से अच्छा नहीं लगता। इनको तेल में ही भून के बनाते बनाते तो पानी में भी हैं तरी वाली, लेकिन वो हम फिर बाद में बना के दिखाएंगे। ये देखिए इस तरह मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर इसको ऐसे मिला लो, ये बहुत अच्छी बन के तैयार होगी। इसको अब ढक देते हैं थोड़ी देर के लिए। और ये देखिए कितनी अच्छी तरह से इनका कलर चेंज हो चुका है। ये पूरी सब्जी इस तरह हम बिना पानी की बना के दिखाएंगे। ये झटपट बनने वाली सब्जियों में से हम एक मानते हैं, क्योंकि ये वैसे तो बहुत देर में बनती है, लेकिन हम जिस तरीके से बनाएंगे ये झटपट ही बन जाएगी।
देखिए हम इनको निकाल लेंगे, हटा देंगे। फिर हमने कुकर रखा है और इसमें बस इतना ही तेल काफ़ी है क्योंकि हमने पहले ही उनको तेल में फ्राई कर लिया था। और फिर इसमें जीरा डाल दिया, तेल गर्म हमारा गर्म हो चुका था। फिर इसमें कटे हुए हम प्याज मिर्च डाल देंगे। और इनको भून लेंगे। ये देखो, अगर आपको मेरे बनाने का तरीका अच्छा लगेगा, ज़रा सा भी अच्छा लगेगा तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत ही हौसला बढ़ाता है मेरा आग, आगे से आगे कोई नई नई रेसिपी लाने का। तो प्लीज़ एक सब्सक्राइब तो बनता है भाई आपका। इस तरह हमने प्याज, टमाटर, मिर्च सभी को इसमें हम भून लेंगे। इसका अच्छा सा एक बढ़िया सा तड़का तैयार कर लेंगे हम। इसमें फिर हम हल्दी डाल देंगे। ओह, इसके ऊपर डल गई है तो हटा देंगे, चलो कोई नहीं। फिर इसमें हमने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है कलर के लिए, नमक, ये सब तो आप अपने जैसे आप खाते हो उस हिसाब से डालना, नमक मिर्च जो भी है ये अपने हिसाब से डाल लेना। गरम मसाला था, ये थोड़ी सी कसूरी मेथी है, ये ज़रा सी डालनी है बस, ज़्यादा नहीं, बस ज़रा सी जितनी मैंने थोड़ी सी ली है बस इतनी ही। इसको अच्छी तरह से बस सूखा ही इस तरह का सूखा सा ही तड़का हम तैयार कर लेंगे। देख लो इसी में से ये तेल निकल आया, वैसे बहुत कम तेल था इसके अंदर। देख कितने अच्छे से ये हमारा तड़का तैयार हो चुका है। टमाटर भी हमारे एकदम घुल चुके हैं। और फिर हम इसमें अपना फ्राई कराया हुआ कटहल डाल देंगे। ये देखो इसको हम इस तरह मिला लेंगे अच्छी तरह से। मिलाना बहुत ज़रूरी है, नहीं बनने के बाद ये कहीं फीका रह जाएगा, कहीं से मिर्च नमक लगेगी। तो इसको पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसको इस तरह पूरे अच्छी तरह से। आप एक बार अगर इस तरीके से बनाओगे ना तो आप फिर बार बार ऐसे ही बनाओगे, क्योंकि ये इतने आसान तरीके से और इतनी जल्दी बन के तैयार हो जाता है, आपको ज़्यादा देर नहीं लगेगी। बस इसमें एक हम एक सीटी लगवाएंगे। बस ये एक सीटी हमारी लग गई है और अब हम इसको निकाल के दिखाते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से अभी हमने इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर है ये।
ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा बन के तैयार हुई है हमारी कटहल की सब्ज़ी, एकदम सूखी। आप इसको रोटी के परांठे के साथ, पूरी के साथ एकदम अच्छे टेस्ट में स्वाद आ जाएगा इसको खाते टाइम। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी कटहल की सब्ज़ी बन के तैयार हुई है। ये देखो इसका कलर मैं उठा के दिखा रही हूँ कितना अच्छा। ये देखिए कितनी सूखी सी हमारी कितनी टेस्टी सब्ज़ी बन के तैयार हुई है ये। अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।